हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है जनवरी की 18 तारीख, शाम के चार बजे हैं। देखिए कितना खूबसूरत रोज़ का फ्लावर खिला हुआ है। ऑरेंज और येलो शेड में इसका फूल होता है और देखिए इसकी हालत देखिए प्लांट की। जस्ट अभी मैं स्कूल से आ रही हूँ और अपने टेरिस पे आई हूँ प्लांट्स को देखने के लिए, तो मुझे बहुत ही बुरा लगा। लगातार बारिश के कारण अभी विंटर प्लांट्स की हालत ख़राब थी और जो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे थे, जैसे कि ये रोज़ के प्लांट, उनको आज बंदरों ने नुकसान पहुँचा दिया। नए नए जो सूट्स निकल रहे थे, नए ब्रांच निकल रहे थे, उनको सभी को तोड़ डाला है। देखिए ये यहाँ से यहाँ से सारे रोज़ के जो प्लांट है उनको डैमेज कर दिया है। तो मूड ऑफ हो जाता है फ्रेंड्स इस तरह से अपने गार्डन को देखती हूँ तो। दिन भर कोई नहीं रहता घर में, जिसके कारण बंदर को भगाने वाले भी नहीं होते और आने के बाद फिर ये सब देखना बहुत ही दुख का कारण बनता है मेरा। बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है मुझे, लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ। मैं रहती तो उनको भगाती भी। और देखिए सारे ब्रांच को तोड़ डाले हैं, देख रहे हैं ये इस तरह से। तो गुलाब को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं बंदर हमारे यहाँ, इसीलिए मैं वेजिटेबल्स नहीं लगाती। और आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी, ये जो मेरे पाँच छः गमले खाली हो गए हैं, कैलेनकोई के प्लांट को मैंने निकाल दिया है, तो उन्हीं गमलों में मैं कुछ प्लांट्स शिफ्ट करूंगी। आप वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए कौन-कौन से प्लांट्स हम लगाते हैं वो देखते हैं। तो इस तरफ आते हैं तो थोड़ा सा डहलिया को भी देख लेते हैं। डहलिया के दो फ्लावर खिले हुए हैं, कलियां काफ़ी बनी हुई है और इसके फ्लावर भी बहुत नुकसान हुए हैं अभी बारिश में। और यहाँ पर देखिए बहुत सारे मेरे कटिंग और सीड से जो ग्रो हुए हैं वो सारे प्लांट इधर रखे हुए हैं। तो हॉलीहॉक के प्लांट कुछ बचे हुए हैं मेरे, ये देखिए दो प्लांट हॉलीहॉक के बचे हैं, उनको मैं गमले में शिफ्ट कर दो करूँगी। और क्रिसेंथेमम के जो मैं सीड सीडलिंग लेके आई थी सैपलिन, उनको मैंने पॉली बैग में लगा कर रखा हुआ था, तो उनको भी मैं शिफ्ट कर दूँगी। तीन प्लांट इसके लगा दूँगी। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये तो जो हमारा एनुअल क्रिसेंथेमम है वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है अभी स्प्रिंग सीजन में, और इसके फूल बहुत खूबसूरत होते हैं। फर्स्ट टाइम मैंने अपने गार्डन में इसे ग्रो किया है। मुझे बहुत शौक़ था इसके प्लांट को लगाने का, और सरकारी नर्सरी में इसके सैपलिन मुझे मिल गए, वो भी फ्री में ही। और यहाँ पर आप बिगोनिया देख रहे हैं, देखिए कितना सुंदर खिल रहा है। तीन कलर के बिगोनिया के प्लांट है मेरे पास।
वाइट, पिंक और रेड। तो चलिए मैं उसी गमले में शिफ्ट करूँगी और देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच प्लांट मैं लेके आई हूँ और गमला है मेरे पास छः तो एक प्लांट और निकालते हैं। ये ये लेते हैं फ्रेंड्स, ये गुड़हल है, हमारा जो देसी गुड़हल है गुच्छे वाला पिंक कलर का, उसी का ये कटिंग मैंने लगाया था। मानसून के सीज़न में, मानसून के सीज़न में मैंने कटिंग लगाई थी और देखिए ये काफ़ी बड़ा प्लांट बन गया है अभी और इसमें कलियाँ भी बन रही है लेकिन पॉट बहुत छोटा है, इसलिए शायद मुझे लगता है इसकी कलियाँ अच्छे से खिल नहीं पा रही हैं तो इसको मैं बड़ा पॉट आज दे दूँगी। तो वन बाय वन करके मैं सारे ये जो प्लांट हैं उनको सबको मैं शिफ्ट करूँगी, मेरे जो गमले खाली हो गए हैं उनमें। तो पुराने गमले की मिट्टी में ही लगाऊँगी मैं, नई मिट्टी नहीं तैयार नहीं कर रही हूँ, बस ऊपर से इसमें मैं मिलाऊँगी वर्मी कंपोस्ट। देखिए थोड़ा सा हार्ड हो गया है, अभी बारिश भी हुई थी और दो दिन तक धूप भी निकल रही है तो थोड़ा सा इसको नरम कर लेना है इस तरह से गुड़ाई करके। और ऊपर की मिट्टी को मैं निकाल दूँगी, उसके बाद फिर मैं इसमें प्लांट्स लगाऊँगी। तो बस ऐसा ही होते रहता है, हम गार्डनर के लिए गमले खाली होते रहते हैं और नए प्लांट्स जो हम शिफ्ट करते रहते हैं। और देखिए ये मेरा वर्मी कंपोस्ट है और मैंने इसमें मिला दिया है फंगिसाइड पाउडर। बस यही दो चीज़ों को मैं इसमें मिक्स करूँगी क्योंकि ये कैलनकोई के प्लांट इसमें लगे हुए थे गमले में और उसमें अच्छी मात्रा में कंपोस्ट भी था। कंटिन्यू बारिश के कारण मेरे कैलनकोई के प्लांट ख़राब हुए थे, जिनको मैंने निकाला है, आप लोग से शेयर भी किया था वीडियो। तो इन्हीं को बस मैं डालूँगी, ऊपर की मिट्टी हटा दूँगी पहले और उसके बाद फिर इसमें हम मिला देंगे अपना कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट। आपके पास जो भी है वो भी डाल सकते हैं, कोई भी कंपोस्ट। ज़्यादातर मैं वर्मी कंपोस्ट का ही यूज़ करती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा हॉलीहॉक का प्लांट, ये एनुअल क्रिसेंथेमम है। देखिए ये कितना सुंदर मैंने पिंच किया था, ये देखिए यहाँ से पिंच किया था तो तीन नए ब्रांच निकले हैं। तो पिंचिंग मेथड बहुत बढ़िया होता है प्लांट को घना बनाने के लिए। और बस कुछ नहीं करना है, सिंपल यहाँ पर हम लगा देंगे अपने प्लांट को। वैसे भी हार्डी हार्डी प्लांट होता है एनुअल क्रिसेंथेमम जो होता है वो, और एकदम स्पेशल मिट्टी की भी ज़रूरत नहीं होती।
वेल ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए और एकदम ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं होती इसको। और ये भी सीजनल प्लांट ही होता है। और देखिए ये इसके सीड मैं इस साल ज़रूर कलेक्ट करके रखूँगी। सीड से बहुत इजीली ग्रो होता है और कटिंग से भी तैयार हो जाता है। मैंने दो कटिंग इसकी लगाई थी। ऊपर की जब मैंने टिप वाली ब्रांच को पिंच किया था तो मैंने कटिंग लगा दी थी और वो भी ग्रो हो गई है। किसी दिन उसको भी मैं शेयर करूँगी आपके साथ। ये देखिए, एकदम सिंपल तरीका, बस लगा देना है और एक महीने में ही इसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग चलेगी। फरवरी का जो महीना होगा उसमें इसकी ब्लूमिंग देखते ही बनेगी फ्रेंड्स। और मैं तो आप लोग से के साथ अपना अपडेट शेयर करते ही रहती हूँ गार्डन का। और इसमें मैं लगाऊँगी बड़ा जो गमला है उसमें, ये ग्यारह बारह इंच का गमला है ये सीमेंट का। तो इसमें मैं लगा दूँगी गुड़हल को, ये वाला जो कटिंग से तैयार हुआ है। और मल्टी पेटल वाला है ये। और देखिए इसके रूट्स देखिए, काफ़ी बढ़िया रूट्स डेवलप हुए हैं। और ये छोटा सात इंच का पॉट है, सात सात इंच का ही पॉट है ये। तो इसमें देखिए इसकी रूट बाउंड भी हो रही थी और ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, ज़्यादा पुराना भी नहीं है ये। मानसून के सीज़न में ही मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। बहुत इजीली ग्रो होता है, जो गुड़हल का प्लांट होता है, चाहे हाइब्रिड हो चाहे देसी हो। और अभी तो जनवरी फरवरी के महीने में आप ज़रूर लगाएँ इसकी कटिंग। सबसे बेस्ट रिजल्ट तो मानसून में मिलता है, लेकिन हमें कटिंग बारह महीने लगानी चाहिए फ्रेंड्स। ये देखिए, ये ये यहाँ पर मैक्सिकन पिटूनिया लगा हुआ है, उसी का जड़ है। ये भी काफ़ी घना हो जाता है इसका जड़ भी। और कट, जो इसके सीड गिरते रहते हैं और सीड से ये प्रोपोगेट होते रहता है, जो मैक्सिकन पिटूनिया होता है वो। तो अभी समर के सीज़न में उसमें भी बहुत ज़बरदस्त फ्लावरिंग चलेगी। आप उसका भी प्लांट कटिंग से लगा सकते हैं और यदि आपको उसका सीड मिलता है कहीं से तो उससे भी प्लांट बहुत सारे रेडी हो जाते हैं। और ये देखिए मैं ऐसे ही इसमें रख दूँगी और बस फिर इसको बड़ा सा पॉट मिल जाएगा। और अभी हमारा स्प्रिंग सीज़न और समर सीज़न में इसमें फ्लावरिंग ज़बरदस्त होगी। और रेनी सीज़न में तो होता ही है, गुड़हल का जो प्लांट होता है वो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता ही है रेनी सीज़न में। तो यही सारे काम आज करना है मुझे। रोज़ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम हो ही जाता है हम गार्डनर के लिए। और बहुत सारे जो मेरे परमानेंट प्लांट हैं उनकी मैं आज प्रूनिंग भी कर दूँगी, क्योंकि मैंने गुलाब की हालत देखी है तो मुझे बहुत गुस्सा भी आ रहा है। तो वहीं आसपास जो और भी परमानेंट प्लांट मेरे हैं उनको भी मैं प्रून कर दूँगी आज, क्योंकि एक बार मैं अच्छे से सफाई करूँगी।
वैसे तो थोड़ा थोड़ा सफ़ाई रोज़ ही होता है, लेकिन आज मैं उनकी भी प्रूनिंग करने के बाद गार्डन को अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और देखिए यहाँ कलियाँ भी बनी हुई हैं, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ ये देखिए ये टूट गया निकालते हुए, पिंच हो गया है एक्चुअली, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से नए ब्रांच निकलेंगे दो दो। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे प्लांट को शिफ्ट कर दिया है। दो हॉलीहॉक के हैं और तीन एनुअल क्रिसेंथेमम के हैं और एक गुड़हल का है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एनुअल क्रिसेंथेमम के मेरे तीन चार प्लांट और बचे हुए हैं, तो उनके लिए सोच रही हूँ ग्रो बैग तैयार कर लूँ और उन्हीं में मैं लगा दूँगी। और ये देखिए इस तरह से बिखरा हुआ है। और एक एनुअल क्रिसेंथेमम के बाजू में ही मैंने गेंदा की कटिंग लगा दी थी, हाइब्रिड गेंदा की, और ज़्यादा दिन हुआ भी नहीं है, आठ दस दिन हो रहा है। और देखिए इसमें रूट्स बन गए हैं, देख रहे हैं फ्रेंड्स। तो गेंदा बहुत इजीली कटिंग से चल जाता है और हाइब्रिड है तो देखते हैं इसमें फ्लावरिंग होगी कि नहीं, इसको मैं पॉली बैग में शिफ्ट कर दूँगी। तो इस तरह से आज की गार्डन वर्क मैंने आपसे शेयर की। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.